हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Infinity Learn NEET by Shri Chaitanya में। सो यार, ये वीडियो मैं जो आप लोगों के सामने लेकर आया हूं, मैं थोड़ा सा इरिटेटेड हूं इस चीज़ को लेके जिस हिसाब के पेपर्स सेट हो रहे हैं और बन रहे हैं एनटीए के द्वारा NEET Exam के लिए। देखो, मैं मानता हूं कि ये एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि देश के फ्यूचर डॉक्टर्स को प्रिपेयर करने के लिए बनाया जाता है। इस एग्ज़ाम में स्पीड और एक्यूरेसी का बहुत मेजर रोल है। बट पिछले दो साल के पेपर में से मैंने जो चीज़ें देखी हैं, जैसे कि NEET 2023 और NEET 2024, एकदम रिसेंट की बता रहा हूँ, बहुत पुराने तो जा भी नहीं रहा हूँ। मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे लेकर आया हूँ और बाकायदा आपके सामने क्वेश्चंस भी लेकर आया हूँ कि मुझे कुछ-कुछ सवाल ऐसे देखने मिल रहे हैं, ऐसा लग रहा है ये फिजिक्स का एग्जाम या बायोलॉजी और केमिस्ट्री का एग्जाम ना हो कि इंग्लिश का पेपर है। और मैं ये चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर भी करना चाहता हूँ। जैसे ये सवाल आप देख सकते हैं, NEET 2023 में पूछा गया था। अब ये NEET 2023 का जो क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखो आप। ऑब्वियस सी बात है, एक बच्चे से एक्सपेक्ट ये किया जाएगा कि यार आपको एक मिनट के अंदर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, जिसमें आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए आरएमएस स्पीड का, और आरएमएस स्पीड के फॉर्मूले के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि टेम्परेचर के साथ वो कैसी वेरी करता है, फॉर्मूला याद है तो हो जाएगा, और उसे कैलकुलेट करना है कि V R M S under root of T के डायरेक्टली रिलेटेड है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा लगता है, टेम्परेचर ऑफ गैस दिया है, पूछा है to what temperature should be heated so that the RMS speed is increased. इस शब्द पे ध्यान देना, बाय बाय थ्री टाइम्स। अब यार एक शब्द, बस एक शब्द पूरा क्वेश्चन गलत करवा सकता है और सही करवा सकता है। बहुत से लोगों की इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं होती यार। मैं, मैं जब तैयारी कर रहा था, मैं अपनी इलेवन ट्वेल्थ में था, मेरी इतनी अच्छी इंग्लिश नहीं थी कि मैं समझ पाऊं बाय टू। अगर यहाँ पे टू हो जाता इंक्रीज टू थ्री टाइम्स तो आंसर कुछ और आता, और इंक्रीज्ड बाय थ्री टाइम्स का मतलब यह है कि अब वो फोर टाइम्स हो जा रही है। समझ रहे हो आप बात को? मतलब आरएमएस वेलोसिटी यहाँ पे to what temperature the gas should be heated so that the RMS speed according to the question, जो नई आरएमएस स्पीड है वीआरएमएस डैश, वो फोर टाइम्स हो जा रही है। मतलब पुराने वाली में तीन गुना और ऐड करना है, जो पुरानी वाली आरएमएस वेलोसिटी आ रही है उसमें तीन और ऐड करना है, ठीक है, तीन और ऐड करना है बाय थ्री आरएमएस, ठीक है, बाय थ्री टाइम्स। और अगर यहां टू होता तो ये आंसर हो जाता V R M S dash is equal to three times V R M S. अब पता है मैक्सिमम बच्चे क्या करके आए, मैक्सिमम बच्चे इस हिसाब से आंसर निकाल के आए, और क्योंकि उनका आंसर मैच नहीं कर रहा था तो उन्होंने क्वेश्चन तोड़ दिया। क्या ये वो ये समझ नहीं पाते? क्या यहाँ पे इंक्रीज टू फोर टाइम्स देके आप मतलब बाय या टू लगा के आप क्या चेक करना चाह रहे हो यार? क्या चेक करना चाह रहे हो कि बच्चे की इंग्लिश बहुत अच्छी है कि नहीं है? मतलब वो इंग्लिश का एग्जाम लिख रहा है, वो फिजिक्स का एग्जाम लिख रहा है, तो उसे फॉर्मूला पता होना चाहिए, उसको उसे, उसे उसका एप्लीकेशन पता होना चाहिए और उसे कैलकुलेशन आनी चाहिए। अब इस चक्कर में बहुत से लोगों का क्वेश्चन गलत भी हुआ और या फिर सही आंसर दे नहीं पाए। और आप सोचिए, आप स्पीड एंड एक्यूरेसी देख रहे हैं, आप बस एक बाय और टू में अंतर ले रहे हैं। दूसरा होता है इस साल NEET 2024 में ये एटम्स वाला क्वेश्चन।
अब इसमें देखो जरा, तो बिल्कुल यार फिजिक्स एकदम सॉलिड है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सुनो मेरी बात को, अगर स्टेटमेंट बस atoms of each element are stable यहीं तक होता तो मैं बिल्कुल बोलता यह स्टेटमेंट टू इज इनकरेक्ट, बट आप सिंगल कहां दे रहे हो, आप पूरा आगे and emit their characteristic spectrum, पूरा एकदम एक साथ लिया जाता है ना पूरा का पूरा स्टेटमेंट। और यहां पे बस ये एक ईच, ईच, ईच और मोस्ट का अंतर है। नई एनसीईआरटी में मोस्ट हो गया, पुरानी में ईच था, एक वर्ड पे। क्या इंग्लिश का गेम नहीं है? आप ये नहीं समझ रहे, आपको ये इंग्लिश का गेम नहीं लग रहा, आपको लग रहा है यहाँ पे फिजिक्स लग रही है। यार फिजिक्स लग रही है तो ये पूरा लेके चलो ना यार। मैक्सिमम हम फिजिक्स में जब बात करते हैं, हम अंग्रेजी को साइडलाइन करके फिर इंग्लिश हमारे लिए बस एक मोड ऑफ कम्युनिकेशन रह जाती है, एक्सप्रेस करने के लिए, कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंडिंग के लिए। इंग्लिश नहीं चेक करते कभी भी हम सवाल बनाने में और सवालों के आंसर में। हम कैलकुलेशंस चेक करते हैं, हम देखते हैं कॉन्सेप्ट अवेयरनेस है कि नहीं। क्या बच्चों को नहीं पता कि न्यूक्लियर डिसइंटीग्रेशन से एटम डिस्टेबल हो जाता है? क्या नहीं पता होगा? बिल्कुल पता होगा यार, ये तो कितनी सिंपल सी चीज है। हर एक बच्चा जो एटम्स पढ़ रहा है, मॉडर्न फिजिक्स कौन छोड़ के जाता है, किस किस को नहीं पता न्यूक्लियस है कि नहीं? मतलब ये कोई पैरामीटर होता है चेक करने का? अगर मान लीजिए सवाल गलत भी हो जाता है बहुत बच्चों का, तो आ, क्या आप जज कर सकते हो कि हाँ यार उस बच्चा तो वो तो गधा था, उसे न्यूक्लियर नहीं आता था? ऐसा नहीं हो सकता यार, ऐसा नहीं हो सकता। पूरा स्टेटमेंट साथ में पढ़ेगा। आप स्पीड एंड एक्यूरेसी देख रहे हो तो एटलीस्ट इंग्लिश तो मत डालो बीच में, आप कॉन्सेप्ट पे खेलो ना। कॉन्सेप्ट, फिजिक्स इतना बड़ा, इतने सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, आप कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछो ना। आप इन बिटवीन द लाइंस और ये each, most, of, then, that, अगर ऐसा है तो फिर हम फिजिक्स पढ़ाते पढ़ाते और NEET पढ़ाते पढ़ाते इंग्लिश की क्लास भी ले लेंगे अगर ऐसा है। और जिस हिसाब से मैं देख रहा हूं, क्योंकि एक एक सवाल एक्चुअली इतनी रैंक्स का डिफरेंस क्रिएट कर दे रहे हैं जो कि यार बहुत ट्रबलसम है। तो प्लीज मेरी एनटीए से बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, अगर ये वीडियो वहां तक पहुंच जाए, मैं बहुत छोटा आदमी हूं, मुझे लगता नहीं पहुंचेगा, बट यस आप सभी से भी रिक्वेस्ट है स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये है कि यार प्लीज लैंग्वेज पे देखो, गेम बन रहा है तो थोड़ा लैंग्वेज देखना पड़ेगा। मैं मानता हूं ये गलत है, कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन आना चाहिए, लैंग्वेज पे नहीं, बट हो रहा है। और एनटीए तक अगर कोई रिप्रेजेंटेटिव एनटीए का है, अगर वहां तक वीडियो चले जाता है तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप ऐसा मत करिए। रिक्वेस्ट है, सिंपल सी रिक्वेस्ट है, ऐसा मत करो यार। इंग्लिश मत इंट्रोड्यूस करो, लैंग्वेज मत इंट्रोड्यूस करो, फिजिक्स को फिजिक्स तक ही रहने दो, बायोलॉजी को बायोलॉजी तक रहने दो और केमिस्ट्री को केमिस्ट्री तक रहने दो। अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं। लैंग्वेज यहाँ पे बस एक कन्वे करने का मोड होना चाहिए, समझने का मोड होना चाहिए, वो डिफाइन नहीं करना चाहिए, पूरा का पूरा क्वेश्चन पलट नहीं जाना चाहिए एक वर्ड से, एटलीस्ट एक वर्ड से। पूरा स्टेटमेंट भी नहीं बोल रहा मैं, मैं तो पूरे स्टेटमेंट के कंक्लूजन से जा रहा हूं। बहुत सारे बच्चे एकदम प्रॉपर इंग्लिश मीडियम से पढ़ते नहीं है। जैसे मैं अपनी बात बताऊं, मैं भले एक इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़ा था, लेकिन मैं इतना क्लियर नहीं था अपनी इंग्लिश को लेके कि बाय, टू, फ्रॉम ये सब बहुत डिफ्रेंशिएट कर पाऊं। मैं तो आज भी, मुझे बहुत अभी अभी कुछ टाइम पहले पता चला कि यार बिटवीन दो लोगों में होता है, अमंग बहुत लोगों में। तो अब ऐसी चीजें आने लग जाएंगी कि बिटवीन बोल दिया और बहुत सारे में, और आपने गलत बोल दिया कि नहीं मैं तो बिटवीन नहीं हो सकता था, अमंग होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे चीजें थी। तो यार ये फिर मेरे लिए गलत हो जाएगा क्योंकि मैं फिजिक्स की तैयारी कर रहा था, इंग्लिश की नहीं। तो आई होप ये बात आप तक पहुंच चुकी है।
एक और इंपॉर्टेंट अपडेट देना चाहूंगा बेटा, Infinity Learn NEET चैनल पे स्टेप अप सीरीज लाइव है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट सीरीज चल रही है Infinity Learn के द्वारा उन सारे बच्चों के लिए जो NEET 2025 2026 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। डेली क्लासेस होती हैं, तो प्लीज़ आप ज्वाइन करिए, देखिए क्लास कैसी लग रही है आपको। आ, अच्छी कम्युनिटी है, आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम का चैनल Infinity Learn NEET जिन बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया है प्लीज़ ज्वाइन कर लो। वीडियो को लाइक कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पे आपको पढ़ाई से रिलेटेड बातें बहुत सारी मिलेंगी और वो सारा कंटेंट मिलेगा जो कि जेन्युइनली आपकी रैंक को इंप्रूव कर सकता है। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट ये है, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन हिट कर दीजिए, तभी आपको सारे अपडेट्स मिलेंगे। सो मिलते हैं बेटा अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the best to all of you, bye bye.